पिछले कुछ दिनों में आपने North Korea के बारे में आर्टिकल्स पढ़े होंगे जिसमें बोला गया है कि North Korea में फूड की शॉर्टेज हो गई है और बहुत ही जल्दी यहाँ की पब्लिक भूख से मरने लगेगी। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि किम जोंग उन जो वहाँ के डिक्टेटर हैं, उन्होंने खुद ये बात मानी है कि हमारी कंट्री में फूड की शॉर्टेज है। तो क्यों देखने पड़ रहे हैं North Korea को ऐसे दिन, और क्या सच में वहाँ के लोगों को यूरिन इकट्ठा करके देना पड़ रहा है, ये सब जानेंगे हम इस video में। So let's begin. तो जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि 2020 में दुनिया ने क्या-क्या झेला है और उसके आफ्टर इफेक्ट्स कितने डरावने हैं। नॉर्मल सी बात है कि North Korea भी इससे बच नहीं पाया है। और अब न्यूज़ ये आ रही है कि वहाँ के प्रीमियर किम जोंग उन ने खुद ये बात मानी है कि हाँ, हमारे यहाँ फूड को लेके स्थिति कुछ खास अच्छी नहीं है। और कोरिया डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट जो कि साउथ कोरियन थिंक टैंक है, उसने बोला है कि इस साल North Korea में फूड का प्रोडक्शन कम हुआ है और थोड़ा बहुत नहीं, ढाई लाख टन कम प्रोड्यूस हुआ है। रेफरेंस के लिए समझ लीजिए कि North Korea की रिक्वायरमेंट ही 50 लाख टन के आसपास होती है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि North Korea की ज्योग्राफी कैसी है ऑन the map. सो ये आप देख रहे हैं नॉर्थ ईस्ट एशिया का मैप और ये है कोरियन पेनिनसुला। ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। ऊपर है North Korea जिसकी कैपिटल है प्योंगयांग एंड नीचे मिलेगा आपको साउथ कोरिया जिसकी कैपिटल है सियोल। तो देख के आपको समझ में आ गया होगा कि मेनली इसकी बॉर्डर है साउथ कोरिया से और चाइना से, और बहुत ही छोटी सी बॉर्डर है इसकी रशिया के साथ। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता दूं कि North Korea की चाइना एंड रशिया के साथ border one of the oldest borders में से है, क्योंकि ये बॉर्डर्स बेसिकली दो रिवर्स से बने हुए हैं। ये देख सकते हैं आप, ये है यालू रिवर और उसी के पास से ही दूसरी डायरेक्शन में फ्लो होती है तुमेन रिवर, जो नेचुरली डिफाइन करती है North Korea के बॉर्डर्स को। और North Korea को बहुत से लोग हर्मिट नेशन भी बोलते हैं क्योंकि ये दुनिया की मोस्ट आइसोलेटेड कंट्री है और आयरॉनिकली इसका नाम है Democratic People's Republic of Korea. और यहाँ के लोग आपके और हमारी तरह ग्रेगोरियन कैलेंडर भी नहीं यूज़ करते, बल्कि इनका खुद का एक कैलेंडर है जिसे जूशे कैलेंडर बोलते हैं, और ये स्टार्ट हुआ था 1911 में। पानमुनजोम डिक्लेरेशन जो कि एक पीस डिक्लेरेशन है साउथ कोरिया के साथ, ये साइन किया था इन्होंने 2018 में। और साउथ कोरिया की इंडिपेंडेंस हुई थी हमारे इंडिपेंडेंस से ठीक एक साल बाद, और 38 डिग्री लैटिट्यूड जो है वो डिवाइड करता है कोरियन पेनिनसुला को इनटू टू पार्ट्स। Now आप ये सोच रहे होंगे कि North Korea की ऐसी हालत क्यों हो गई।
साउथ कोरिया के जैसे इसके पास भी लैंड है, रिवर्स है, पैसा है, तो क्या हुआ ऐसा कि इनके लीडर को सामने आके बोलना पड़ा कि हाँ हमारी कंट्री में कंडीशंस ख़राब हैं। तो इसका आंसर है कि जनवरी 2020 से North Korea ने अपनी जो बॉर्डर है चाइना के साथ उसको बंद कर दिया था because of corona virus, और इससे इनका ऑलमोस्ट 90% ट्रेड जो होता था वो भी रुक गया। मेनली ये लोग इंपोर्ट करते थे चाइना से फूड, Fertilizers, फ्यूल, बट अभी के लिए सब कुछ बंद है। बॉर्डर को ये ओपन कर नहीं सकते क्योंकि बाई चांस अगर एक भी कोविड का केस आ गया तो ये लोग संभाल नहीं पाएंगे वो कंडीशन। और इसके अलावा जो भी स्टोरेज था इमरजेंसी के लिए, ऐसा बोला जाता है कि पिछले साल जो फ्लड्स आए थे North Korea में उसमें ये सब खराब हो गए एंड बहुत सी बिल्डिंग्स एंड फैक्ट्रीज भी उसके बाद से ही बंद हैं। तो ओवरऑल प्रोडक्शन किसी भी चीज़ का नहीं हो पा रहा है North Korea में। तो क्या तब से किसी देश ने हेल्प नहीं की North Korea की? तो इसका आंसर है कि ये लोग किसी की हेल्प भी नहीं लेते सेल्फ रिलायंस के चक्कर में। और इतना कि किम जोंग उन शायद हिस्ट्री में पहले लीडर होंगे ऐसे North Korea के जिन्होंने अपनी फेलियर एक्सेप्ट की है और ऐसा करते हुए वो ऑलमोस्ट रोने भी लगे थे। इस पे बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश भी हुए थे उस टाइम। एंड ये आप देख सकते हैं कोरिया टाइम्स का आर्टिकल, इसमें लिखा है Kim Jong Un cries during commemorative speech. और स्क्रॉल करता हूँ एक मिनट, ये देखिए इन्होंने बोला था कि our people have placed trust as high as the sky and as deep as the sea in me, but I fail to always live up to it satisfactorily. I am really sorry for that. Although I am entrusted with the important responsibility to lead this country, upholding the cause of the great comrades Kim Il-sung and Kim Jong-il, thanks to the trust of all the people, my efforts and sincerity have not been sufficient enough to rid our people of the difficulties in their lives. तो आप सोच रहे होंगे कि क्या पहली बार North Korea में हालात इतने खराब हुए हैं? तो ऐसा नहीं है, North Korea के लोग पहले भी इतना सब कुछ झेल चुके हैं और वो टाइम था just after the collapse of the Soviet Union. 1994 से 98 के बीच में North Korea ने फेस किया था एक मैसिव फेमाइन जिसमें अराउंड 35 लाख लोग मारे गए थे। मेनली ये हुआ था यालू रिवर में फ्लडिंग के कारण, बट लोगों के मरने का एक रीजन इनकी पॉलिसीज भी थी जिसको ये लोग सोंगुन बोलते हैं, मतलब कि मिलिट्री फर्स्ट। तो अब क्या रास्ता है North Korea के पास इससे बच निकलने का? वेल, वहाँ की गवर्नमेंट ने सच में बोला है लोगों से कि आप अपना यूरिन कलेक्ट कीजिए एंड उससे हम बनाएंगे Fertilizers जिससे क्रॉप प्रोडक्शन इंक्रीज होगा। एंड कोई पहली बार नहीं है जब नॉर्थ कोरियंस को ऐसा कुछ करने को बोला गया है उनकी गवर्नमेंट की साइड से। ये लोग पहले भी ऐसा करते आए हैं और एक बार तो लोगों के घर से उनके पेट्स भी ले लिए गए थे to eat them as meat in restaurants.
एंड इस वजह से केओस भी बहुत हो चुका है ऑलरेडी North Korea में। बट चाइना कहाँ है इन सब में? यूएसए के दुश्मन देश तो चाइना के मित्र देश होते हैं जनरली, बट यहाँ पे चाइना की हालत भी कुछ खास अच्छी नहीं है, क्योंकि अभी मार्च में ही रिपोर्ट्स आई थी कि चाइना कवर अप कर रहा है अपने यहाँ food crisis by importing food grains. Obviously इनके पास थ्री ट्रिलियन डॉलर्स के फॉरेक्स रिजर्व्स हैं और ये उसको यूज कर सकते हैं, बट North Korea के केस में ना इनके पास पैसे हैं और ना ही सैंक्शंस की वजह से कोई इनको हेल्प कर पाएगा। तो आप बताइए कि क्या करना चाहिए इस कंडीशन में दुनिया को? क्या इंडिया को हेल्प करने के लिए आगे आना चाहिए इनकी ऑन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स, या फिर यूनाइटेड नेशंस को सैंक्शंस हटा लेने चाहिए इनके ऊपर से, क्योंकि अभी के लिए किम जोंग उन तो जिद पे अड़े हैं अपनी, जस्ट लाइक द यूएसए। बताइएगा अपने व्यूज कमेंट्स में, एंड मैं एंड करता हूँ ये video इस कोट के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for listening.